अगर आप जानना चाहते हैं कि मार्च मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, क्या आपकी एनर्जीज होंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप मार्च मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी, आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि मार्च 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे, थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मार्च मंथ में क्या हो रहा है। आपसे शुरू करते हैं Taurus, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं ten of cups and luminosity, और ये दोनों ही कार्ड्स बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करते हैं। और इन कार्ड्स के हिसाब से देखिए कुछ टाइम से या मार्च स्टार्टिंग में एक टुगेदरनेस, एक कंपेनियनशिप आप अपने Partner के साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। कुछ Taurus के लिए लिटरली हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आप अपने Partner के साथ मैरिज चाहते हैं, हमेशा के लिए उनका साथ अपनी लाइफ में चाहते हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप ज़्यादा इंटरैक्ट करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, या फिर आपकी तरफ से इसी से ही रिलेटेड एक इनिशिएटिव रह रहा है। बहुत एक लव, केयर, प्यार, मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर कंफ्यूजन थी या आप डायरेक्शनलेस फील कर रहे थे, तो उससे भी रिलेटेड एक क्लैरिटी आती हुई दिख रही है। आप कॉन्फिडेंट होते हुए दिख रहे हैं और इसीलिए शायद कुछ Taurus के लिए हो सकता है कि मैरिज लॉन्ग टर्म आप अपने Partner के साथ चाह रहे हैं। लेकिन देखिए कहीं मिड मार्च के लिए सिक्स ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है ईगो इश्यूज आपकी तरफ से रह सकते हैं। थोड़ा थोड़ा सब Taurus के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत स्ट्रांगली अपने लिए स्टैंड्स ले रहे हैं और इसी को लेकर आप ओवर कहीं एरोगेंट हो रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी आपकी तरफ से ईगो इश्यूज रह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत स्ट्रांगली स्टैंड लेना चाह रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। और ओवरऑल के लिए फिर से देखिए ईगो इश्यूज आपकी तरफ से रहते हुए दिख रहे हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी बाउंड्रीज का कार्ड कहता है कि एक बाउंड्री आपकी तरफ से रहती हुई दिख रही है, एक दीवार सी किसी लेवल पे आप अपने और अपने Partner के बीच में क्रिएट करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए एंड मार्च के लिए यहाँ पे three of cups and the sacred woman के कार्ड्स कहते हैं शायद थोड़ा सा अपना माइंड और चीज़ों में डाइवर्ट करने के लिए, या फिर मैं कह सकती हूँ Partner से हटाने के लिए आप या तो ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, या फिर कोई गेट टुगेदर, कोई सेलिब्रेशन, कोई इवेंट आपके घर में है, आपकी पर्सनल लाइफ में है, आप अपने आप को उसमें इन्वॉल्व कर रहे हैं, आप उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और देखिए जो भी आप सरफेस लेवल के लिए कर रहे हैं, डीपर लेवल के लिए सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ को आप प्रायोरिटाइज करना चाह रहे हैं, आप उससे रिलेटेड कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाह रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। और अब देखते हैं Taurus की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है जस्टिस, और ये कार्ड कहता है कि बहुत एक लॉजिकल एटीट्यूड ओवरऑल आपके Partner का कुछ टाइम से या मार्च स्टार्टिंग में रहता हुआ दिख रहा है। हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस उन्हें लेनी है और वो बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करके ही डिसीजन ले रहे हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि वो माइंड से डिसीजन ले रहे हैं, दिल से डिसीजन नहीं ले रहे हैं। या देखिए हो सकता है कि अपनी फीलिंग्स, इमोशंस को वो इतनी प्रेफरेंस ना दे रहे हों, उनकी तरफ से आपको ऐसा लगे कि इमोशंस, फीलिंग्स मिसिंग हैं। और देखिए मैंने हमेशा कहा है Taurus, जब आप लॉजिकल हो जाते हैं आपके Partner इमोशनल होते हैं, और जब आप इमोशनल होते हैं आपके Partner लॉजिकल हो जाते हैं। और देखिए आप लोगों के लिए मार्च स्टार्टिंग में Taurus आप बहुत इमोशनल हो रहे हैं और शायद इसीलिए आपके Partner थोड़े से लॉजिकल हो रहे हैं। और अगर आपको भी ऐसा लगे तो आप अपनी इमोशंस, अपनी फीलिंग्स में बैलेंस लेकर आएँ, या मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा इमोशंस और फीलिंग्स को ना एक्सप्रेस करें। ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके Partner की लॉजिकल एक एनर्जीज थोड़ी सी कम हो रही हैं। एंड डीपर लेवल के लिए देखिए गार्डनर का कार्ड कहता है कि आपके Partner को ऐसा लग सकता है कि अभी थोड़ा सा इनर वर्क या फिर ओवरऑल इस Relationship पे वर्क करने की ज़रूरत है। और देखिए जो भी उनकी लॉजिकल एनर्जीज रह रही हैं, कहीं डीपर लेवल के लिए उनकी इंटेंट अच्छी है, उनकी इंटेंट ख़राब नहीं है, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि उनकी तरफ से बहुत एक ईगो या एटीट्यूड नहीं रहता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे देखिए Love का कार्ड भी उनकी तरफ से काफ़ी एक लविंग, केयरिंग एनर्जीज की बात करता है, जो कि डीपर लेवल के लिए रहता हुआ दिख रहा है। हो सकता है Taurus सरफेस लेवल पे आपको ऐसा लगे कि भाई इमोशंस ही नहीं है, फीलिंग्स ही नहीं है, या फिर बहुत लॉजिकल है, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं। और हो सकता है कि देखिए सरफेस लेवल के लिए उनकी ऐसी एनर्जीज भी रहें जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी लॉजिकल हो रहे हैं, प्रैक्टिकल हो रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए या फिर मन ही मन के लिए ऐसा वो नहीं महसूस कर रहे हैं। देखिए जब हम किसी गार्डन में जाते हैं हम कितना रिफ्रेश फील करते हैं, रिजुविनेटेड फील करते हैं, और हमें इस चीज़ का एहसास नहीं होता है कि गार्डनर ने इसके लिए कितना सब्र रखा है, कितना डेडिकेटेड, डिवोटेड होके इस पे एफर्ट किया है, तभी आज इतने प्यारे प्यारे पौधे हैं, फूल हैं और उनकी खुशबू भी है। कैसे उसने देखो बीज को बोया होगा, फिर खाद डाला होगा, बहुत सब्र के साथ पानी दिया होगा, नर्चर किया होगा, तभी तो आज इतना खूबसूरत वो दिख रहा है। तो इसी तरीके की एनर्जीज आपके Partner की रह सकती हैं। इसीलिए देखो मैंने कहा कि मन ही मन के लिए वो कुछ गलत नहीं सोच रहे हैं, या फिर you know ऐसा नहीं है कि उनके मन में आपके लिए प्यार नहीं है। वो थोड़ा सा सब्र, पेशेंस, डेडिकेशन के साथ इस Relationship में आगे बढ़ना चाहते हैं। वो बहुत इमोशनल, सेंटिमेंटल होके चीज़ों को नहीं डील करना चाह रहे हैं। और देखिए कहीं मिड मार्च के लिए भी love and ten of pentacles reverse के कार्ड्स इन्हीं एनर्जीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करते हैं। डीपर लेवल के लिए लव है, प्यार है, मोहब्बत है, लेकिन सरफेस लेवल के लिए एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एटीट्यूड रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहीं फैमिली की भी बात करता है, तो उनकी फैमिली की इंटरफेरेंस, इन्वॉल्वमेंट रह रही है, या फिर वो आपकी फैमिली के बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं। तो ओवरऑल देखिए फैमिली के बारे में, ट्रेडिशंस के बारे में, कल्चर के बारे में, सोसाइटी के बारे में ओवरऑल वो ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं। और इसीलिए देखिए एक प्रेशर, एक बर्डन भी हो सकता है, या तो पीछे उन्होंने महसूस किया या फिर एंड मार्च में वो महसूस कर रहे हैं, और कहीं उनको ऐसा लग सकता है कि बस अब ये बहुत हो गया, इस प्रेशर को, इस बर्डन को ऑफलोड करने की ज़रूरत है। इतना भी सोसाइटी या फिर ट्रेडिशंस, कल्चर, इसका एक प्रेशर उन्हें नहीं लेना चाहिए। और डीपर लेवल के लिए इनर पीस का कार्ड कहता है कि कहीं एक सुकून लाना चाह रहे हैं अपने लिए, इस Relationship के लिए। तो फिर से देखिए प्रेशर, बर्डन वो या तो ऑफलोड करना चाह रहे हैं जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उन्होंने फैमिली की ली हुई हैं या फिर you know किसी भी चीज़ की ली हुई हैं, उसको कम करना चाह रहे हैं। कुछ Taurus के Partner के लिए हो सकता है और कहीं पीस अपनी लाइफ में इस Relationship में लाना चाह रहे हैं। और कुछ Taurus के Partner के लिए हो सकता है कि इन्हीं रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में और डीप जाते जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक प्रेशर, एक बर्डन महसूस कर रहे हैं, इतना ज़्यादा कि एक सुकून ही नहीं उनके लिए रह रहा है। और अब देखते हैं Taurus की मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मार्च मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एट ऑफ वॉन्ड्स, और ये कार्ड कहीं ग्रोथ की बात करता है, प्रोग्रेस की बात करता है, स्पीड से आगे बढ़ने की बात करता है। तो हो सकता है कि कुछ टाइम से या फिर मार्च स्टार्टिंग में आपको ऐसा लग रहा हो Taurus कि बहुत तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ी, आपको समझ में ही नहीं आया कि कैसे you know अगेन इतनी स्पीड से एक के बाद एक चीज़ें होती गई और एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस होती गई और कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी, या तो ट्रैवल आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक करना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है एक साथ ट्रैवल करना चाह रहे हैं, या फिर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक और आपकी Taurus ज़्यादा एनर्जीज रह रही हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, कुछ चीज़ों को कंक्लूड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए कमिटमेंट का कार्ड भी कहीं बहुत ज़बरदस्त एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी रहने की बात करता है, जो कि कुछ टाइम से या मार्च स्टार्टिंग में आप दोनों के बीच में रहती हुई दिख रही है। लेकिन देखिए मिड मार्च के लिए यहाँ पे मून रिवर्स का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक कंफ्यूजन रह सकता है, एक फियर, एक इनसिक्योरिटी रह सकती है, जहाँ पे आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग रहा है कि भाई समझ ही नहीं आ रहा कि इस सिचुएशन में क्या करें। एंड देखिए डीपर लेवल के लिए कनेक्शन का कार्ड कह रहा है कि जो भी कंफ्यूजन सरफेस लेवल पे हो, या तो आप दोनों you know एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं, इंटरैक्ट कर रहे हैं और बहुत डीप एक कनेक्शन महसूस कर रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप लोग उस तरीके से एक दूसरे से कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। जैसे कि देखिए हमने देखा कि कुछ टाइम से या मार्च स्टार्टिंग में बड़ी ब्यूटीफुल एनर्जीज इस Relationship में रह रही हैं, चीज़ें स्पीड से आगे बढ़ रही हैं, एक ग्रोथ है, एक प्रोग्रेस है, कमिटमेंट भी है। तो हो सकता है कि इसी से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, मसले आ रहे हैं, आप लोग उस तरीके से नहीं एक दूसरे से कनेक्ट कर पा रहे हैं सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस की वजह से, या फिर आप लोगों के पर्सनल फ्रंट में कुछ चीज़ें हैं, या आप दोनों में से किसी एक की एनर्जीज you know ठीक नहीं है और आपके Partner के लिए ज़्यादा मुझे दिख रहा है, क्योंकि उनके लिए यहाँ पे justice, ten of pentacles reverse and ten of wands reverse के कार्ड्स हैं। तो देखिए कुछ भी हो सकता है, या तो इश्यूज, प्रॉब्लम्स, मसले, कंफ्यूजन, फियर, इनसिक्योरिटी रह रही है और इसके बावजूद आप लोग डीपली एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, या फिर देखिए कनेक्शन नहीं हो पा रहा है, उस तरीके से इंटरैक्शंस, बातचीत नहीं हो पा रही है, जिसकी वजह से एक फियर, एक इनसिक्योरिटी इस Relationship में मिड मार्च में या मार्च मंथ में रह रहा है। लेकिन एंड मार्च तक यहाँ पे सेरेंडिपिटी का कार्ड कहता है कि चीज़ें ठीक हो रही हैं, बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज रह रही हैं। आप दोनों को ऐसा लग सकता है कि लक इस Relationship को फेवर कर रहा है, किस्मत साथ दे रही है। लेकिन देखिए यहाँ पर क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है या तो आप दोनों में से किसी एक की बहुत लॉजिकल, बहुत एनालिटिकल सी एनर्जीज हैं, थोड़े से अपफ्रंट, थोड़े से स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं और देखिए आपके Partner की ज़्यादा ही एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, या फिर देखिए आप लोगों की फैमिली में से कोई इंसान है और ख़ासकर फीमेल जो भी इस Relationship में हैं या फिर आप दोनों की फैमिली में हैं, उनकी थोड़ी सी इंटरफेरेंस, उनकी थोड़ी सी इन्वॉल्वमेंट रह रही है, वो थोड़े से क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं। देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए March 2023 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।